हेलो एबरीवन दिस पूजा कुछवा वेलकम टू माई चैनल मौर इन किचन मौनसून स्टाट हो गया है और इस बारिज के सीजन भी गर्मा गरम समोसे और चटनी मिल जाए तो मज़ा ही आजाए तो इसलिए मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही चटपटा और क्रिस्पी मिनी समोसे की रेसिपी जिसे मैं रेगुलर शेप ना देकर इस तरीके का स्टार शेप दूँगी ताकि ये खाने के साथ साथ देखने में भी बहुत इंटरस्टिंग लगे उमीद है कि आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी इस मौनसून आप ये रेसिपी अपने फैमली और फ्रेंट्स को जरूर शेयर कीजेगा ताकि वो भी इस मिनी समोसे की सुपर टेस्टी रेसिपी को बना कर खा सके तो चलिए फटा फट शुरू करते हैं से बनाना सबसे पहले मिनी समोसे के लिए हम लोग दो तयार कर लेते हैं दो तयार करने के लिए किसी भी फैले हुए बर्तन में डेड़कफ मैदा ले ले इसमें एक चमबच आजवाईन को इस तरह के से रब करकर डाल ले अब इसमें डाले एक चमबच नमा और चार चमबच कुल भी अच्छा नहीं लगता जब मैदे में इस तरीकी से बाइंडिंग आने लगे तो मोयन हो गया है अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इसका एक डो तयार करने के लिए मैंने यहां पर एक कप पानी लिया है जब दो तयार हो जाएगा तो मैं लास्ट में कप मैदे में आधे कप पानी का इस्तमाल किया है अब डो को रेस्ट करने के लिए ढख कर 15 मिनिट के लिए छोड़ दे अब हम लोग चटपटा स्टफिंग बनाना शुरू करते हैं स्टफिंग तयार करने के लिए कड़ाई में तीन चम्मस तेल जरम करें जब तेल अच्छ जब प्याज में हलका पिंक कलर आजाए तो इसमें डाले आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर और एक चोथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल डाले अब इसमें डाले स्वादानसार नमक इस पैचुला या पटेटो मेशर की मदद से मैश करके मसालों में अच्छे से मिला ले स्टफिंग त्यार है अब इसमें फ्रेश कटा हुआ धनिया पत्तर डालकर इसे भी अच्छे से मिला ले अब एक कटोरी में एक चमच मैदा और थोड़ा सा पानी डाल कर मैदे की सलरी बना ले इसका इस्तमाल हम लोग आगे समोसे बनाने में करेंगे डो को रस्ट करते हुए 15 मिनिट हो गया है अब इसे थोड़ा सा गूत ले ताकि डो लचीला और सॉफ्ट हो जाए अब इसका दो दुगड़ा करके इस तरीके से पेड़ा तयार कर ले पेड़ा तयार करने के बाद इसे रोटी की तरह हलका मोटा भी ले अब चाको की मदद से इसे इस तरीके से कट लगा कर इसक्वेर सेप दे ले अब कट किये हुए सभी लाइन्स पे इस तरीके से मैदे की स्लरी लगा ले स्लरी लगाने से तलते टाइम समोसे खुलते नहीं है और स्टफिंग बाहर नहीं आती है स्लरी अच्छे से लग गई है अब एक एक बॉक्स पर स्टफिंग का पेड़ा बना कर रख ले अब एक बॉक्स को उठा कर उसकी किनारों को जोड़ते हुए समोसे को स्टार शेप दे तो देखिए कितनी असानी से स्टार शेप बाला मिनी समोसा बनकर रड़ी है तो चलिए मैं एक और समोसा बना कर आपको दिखाती हूँ ताकि आप इसे देख कर बिल्कुल आसानी से बना सके इसी तरीके से सभी समोसों को शेप दे ले अब समोसा तलने के लिए कड़ाई में तेल गरम करें चब तेल हलका गरम हो जाए तो इसमें एक एक करके डाले समोसे यदि आप मारकेट जैसा क्रिस्पल वनाना चाहते हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि जब समोसा तैल में डाले तो तेल हलका गरम हो यदि कि आप इसे जादा गरम तेल में डाल देंगे तो समोसा उपर से लाल हो जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा और यह बिल्कुल भी क्रिस्पी नहीं बनेगा समोसा डालने के बाद इसे बिना हिलाय डुलाए मीडियम फ्लेम पर थोड़ी देर पकने के लिए छोड़ समोसे में हलका कलर आने लगे तो इसे थोड़ी थोड़ी देर पर चलाते रहे ताकि सभी समोसे के उपर एक बराबर कलर आजाएगा यह इसमें एक अच्छा सा सुनेरा कलर आगया है अब इसे तेल से वहार निकाल ले तो देखिए हमारा क्रिस्पी और चटपड़ा समोसा बनकर रडी है इस मॉन्सून आप मिनी समोसी की इस रेसीपी को ज़रूर ड्राय कीजिएगा और समोसा कैसा बना हमें कमेंट सेक्षन में बताइएगा वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसीपी के साथ तब तक क